नमस्कार मेरे चैनल पर आप सब का बहुत बहुत स्वागत है आज हम इस तरह के लेडी सिलिपर बनाएंगे मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद इन लेडी सिलिपर की बात करते हैं जी ये मैंने यहां से शुरू किये और इसको यहां से बाद इसका बॉर्डर बनाके और उसके बाद इसको सेंटर से बढ़ाते हुए ये इसका निच्चे चार तरफ से सोल बनाएं और ये यहां से फिर लास्ट में इसको यहां से मैंने जोडा है और इसमें मैंने जी चालिस जोड से बनाई है चालिस जोड लिए इसमें उपर स का चपपल आती है मेरे को और यह उस मेरे बिल्कुल सही आ रहा है देखी यदि आप बच्चों का बना रहे हैं तो आप 20 फंदों से 20 जोड से 20 को बना सकते वह आपकी अपनी इच्छ है यह फंदे फंदों का हिसाब आपके बुनाई पे आपकी उन पे और आपके हाथ पे डि चलता है जैसे 40 फंदों के साथ यह देखिए मेरा हाथ इस तरह से है और यह राम से खिच रहे हैं और आप इस पे जिस हिसाब से आपकी बुनाई है उस हिसाब से आप फंदे लेके इसको बना सकते हैं यह सिर्फ एक मैथ्टर्ड है कि पैट्रन है कि यहाँ इस तरह से यह जुराबे बन सकती हैं आईए जी इन्हें बनाना शुरू करते हैं इसके लिए मैंने इसमें 10 नंबर की सिलाईयां यूज की और यह जो जुराबे बनी हुई है यह हरे रंग की बनी हुई है और मैं आपको जो बताऊंगे वह यह इस तरह की लाइट पिंक कलर की बनानी बत बताऊंगे 30 जोड यानि 60 फंदों के और यह 80 फंदों के जुराब बनी हुई है आपको मैं नाप के बता दूंगे उसके बाद कि यह 30 फंदों की जुराब में और 40 फंदों की जुराब में कितना फरक है जिससे आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा कि आप अपने बनाएंगे वो किसे हसाब से बनाएंगे आये जी इसमें फंदे डालना शुरू करते हैं फंदे हम इस तरह से डालेंगे यह देखिए यहां से इसको पकड़ा और यह इस तरह से इस तरह से हम इसमें तीस जोड डालेंगे अब अब आमने इसको बुनना शुरू करना है इसकी पहली लाइन है इसको इस तरह से करने और उल्टा बुनना पहली लाइन इसकी इस तरह से बनाए जाएगी इस तरह से, यह इहां से निकाला ये उल्टा, ये पूरी लाइन उल्टी भुने की ये इसकी दूसरी लाइन शुरू हैगी, ये इसको भी हमने उल्टा भुनना है, ये बॉर्डर है हम इस तरह से अगे लेके और ये ऐसे बॉर्डर में इसमें उल्टी-उल्टी सिलाईयों का बना रही हूँ और ये बॉर्डर के टोटल आठ सिलाईयां बनाएंगे इसमें हो इस तरह से ये हमारे पास ऐसी बुनाई आ जाएगे ये जी समें बॉर्डर बना लिया मैंने चार लाइनों का बॉर्डर बना बनाएं ये एक दो, तीन, चार चार लाइन बनगी हैं हमारे ये ऐसे देखेंगे तो ये चार देखेंग долго ये जो बनता है हमारा ये वहला एक ये एक सीदी साइड से और एकाषि可以 साइड से तभी एक बनता है यानि कि ये आठ से लएंगे और वैसे हम इने कांट करते हैं तो हम इने चार में कांट करते हैं और इसके साथ मैंने ये देखिए दो दबगे ऐसे ले लिए इनको मैं इसमें सेंटर में लगाऊंगी और पहले हमने इसमें आदे फंदे इदर और आदे इदर और बीच में हमने छे फंदे लेने जैसे के ये बनाए हुए ये देखिए बॉर्डर में आदे इदर आदे इदर और बीच के ये छे ये देखिए इस तरह से दो दो चार और यह यहां से यह उस तरह से बड़े होँने देखिए जए अब इसको कैसे करेंगे हम पहले हमने यह वाला जो पहला फंदा है इसको हमने किसी में भी count नहीं करना यह हमने ऐसी उतार लेना और अब हमने यह बुनती डालनी है इसमें जो बुनाई इसमें डली वी है ये इसको डालेंगे इसके लिए हमने ये पहला फंदा हमने बिना उसके उतार लिया जैसे था वैसे उतार लेना है एक इधर का और एक इधर का इनको हमने बीच में इन में काउंट नहीं करना इसके बाद हमने इसमें तेरा जोड ऐसे बुन्नेया दो यह देखे जी दो सिद्धे और दो उल्टे ठीक है जी यह डिजाइन है इसका यह जो है यह वाला दो सिद्धे और दो उल्टे और उल्टी सिलाई सारी उल्टे एक दो यह दागगा उदर करके और एक दो दागगा गिलाके दो उल्टे एक दो यह हम तेरा जोड बुन लेंगे इसके तेरा जोड का मतलब होगे 26 फंदे यह हमने तेरा जोड बुन लिए और इसको छोड देना देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा यह तेरा बुनाई होगी हमारे अब हमने यह वाले भी सिद्धे बुने जैसे यह सिद्धे बुने हुए ऐसे ही इनको भी सिद्धा लेना ह यह यह जो बीच के जो दो हैं इनके इधर और इधर हमेशा ही सिद्धे चलेंगे चाहे इधर इस साइड में बुनाई आए चाहे ना आए अभी हमने दो सिद्धे ले लिए अब हमने यह देखिए ऐसे दागगा इधर करना है और यह जो बीच के दो हैं इनको हमने इस तरह जानाय से यह हमारा फंधा बढ़ गया ठीकर अब औमने ये बुल लेन आ ऐसे आपने इसके साथ इदर से पंदा मुड़ा नहीं तो हमने ऐसे एक फंधा भड़ बढ़ खें यहाँ आप अब तौने इसको बोल डुकिन है इसले अब हम यहाँ पे यह धग्गा लगा लेंगे पैचान के लिए कि यह हमने 13 जोड के बाद यहाँ पे बढ़ाएं यह देखे एक दो तीन चार चार जोड़ें यह आठ होगे हमारे पास आठ फंदे होगे इसको हम इस तरह से क्रोशिय से या पहले ही लगा लेती में ठीक था इस तरह से लगा लेंगे और अब हमने इदर ऐसे छोड़ देना इसको ताकि यह हमारे पास पैचान के लिए रहे अब हमने इदर दो सिद्धे लेने यही वाला डिजाइन हमारा इदर चलेगा यह अब हम दो सिद्धे और दो उल्डे इस तरह से बनेंगे दो सिद्धे दो उल्डे दो सिद्धे दो उल्डे दो सिद्धे दो सीद्दे और दो उल्टे पूरी लाइन ऐसे करें गया हूँ दो उल्टे दो सीद्दे दो उल्टे और दो सीद्दे और यह जो है यह हमने मैंने आपको जासे पहले बताया था इदर का हमने एक छोड़ा था तो यह भी ऐसे ही है इसको हमने सीद्दे के साथ है तो सीद्दा ही मुल लेंगे यह देखिए ऐसे यह हमार पास हमने दो पैचान के लिए लगा लिए अब यह देखिए हर लाइन में यह बीच वाले दो हैं जो इनके साथ यह यहां पर बल देके बड़ा हुआ है यह यहां पर जाली बनती जाएगी और साथ में यह बढ़ता भी चाहेगा अब यह हमारी उल्टी से लायागी इसको हमने पूरी लाइन को उल्टा बुन लेना एसे लेके देखिए यह बिना बुना उतारने का मतलब यह होता है कि यह जो हमारी फली है यह हमारी सिद्धी-सिद्धी बुने जाएगी इस तरह से यह बिना बुने उतारने का यह मतलब है अभल अब ये ऊल्टा ऊल्टा पूरी लाईन हो बुनलेंगे इस तरह से ए। ये सारी लाईन ऐसे गुनी जाएगी उल्टी येली इस तरह से ये सार्वा नहीं इसको भी हो मुट zessर आइगे इसतरह से और ये एसे यह बल इसको भी ऐसे मुल ले न है यह बढ़ गया हम अरपास बीच वाले दो फंदे बढ़ गए यह छे की विजाए अब आठ हो गया हम अरपास यह अब इसकी अगली लाइन आगी ऐसे देखिए अब हमने यह वाला धगा ऐसे उतार लेना है और इस वाले को अगये लाके अब जो हमने पहली लाइन में दो सिद्धे बुने थे यह देखिए इस तरह से अब हमने इनको यह उलॹटा बुन Sum는 दो को यह पर देणी धक दो उल्टे और यूल्टे वह हमने शिद्धे करले दो सिद्धे यह दिकी यह ये उल्टे भूने हुए तो इनको हम सिद्धा हुनेंगे आए और यह उल्ठे इस तरह से यह सिद्धे और यह उल्टे बाव कね अ दो ये फिर जिद्ध रूर्टे बुने जयेंगे इसमें 2 और ये उर्त कुछ सिद्ध करते हो सुङाली लाइन में सिद्धे वो उल्टे हो जाएंगे जो उल्टे बुने हुऊंए वो सीद्धे बुने जाएंगे अब यह सिद्धे बुने होए इनको धागा outcome कर Woah अब ऐसे यह उल्टे है तो यह सीद्धे बुने जाएंगे अब देखे यह उल्टे हैं तो यह हमारे सिद्धे बुनेंगे इस तरह से लेकिन जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि इस जो बीच में हम बढ़ा रहे हैं इनके साथ वाले हर बारे में सिद्धे बुने जाएंगे ठीक है यह अभी यहां पे सिद्धे आगे अब इनको उल्टा बुल लेने दो उल्टे यह देखे यह हर बारे में सिद्धे होने चाहिए इन में हमने डिजाइन नहीं बनाना यह सिद्धे ही बनाए जाएंगे अब यह देखे ऐसे अब फिर द्वाई धागगए करना ऐसे और अब इनके साथ में यह फिर बढ़ गया हमारा लेखे इस तरह से फिर से बताती हूँने यह दो यह हमारा धागगगा है जहांसे हमने यह छोड़ा हुआ है है इसके सासमें हमने यह इधागा करना है और जो पहले भढ़ाया हुआ था हमने यह यहं से इस तरह से श्रुख है यह एक और बढ़ गया मरथ अब यह सिद्धanh यह बीच के दो जो हे और यह वाला भी जो हमने बढ़ाया हुगा है फेज़ि ऑमने बढ़ाने है तो हम इंदागा आंगा ऒगे ऐसे और ये इस तरह से अभी यह है याने सी अब आगे दान कते के इस तरह से अब ये उंटे क्योंकिय निक्चे से सिंध्य बुने हुए तो यह उल्टे बुने है यह शिवधे दो और यह उल्टे इस तरह से बढाते हुए हमने इसमें पूरी 10 लाईने कर लेनी है यानि कि यह 10 बारी बढाने है हमने बीच में यह वाले और आगे बढ़ते जाना है इस तरह से बढ़ाते हुए ये देखू जो हम अरपस मैंने इसकी दस लेने बढ़ा ली और ये बढ़ गया हम अरपस ये देखिए यहां से दागे लगाये थे हमने और ये इदर से इस तरह से देखिए मैं काउंट करके बता देती हूँ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो और ये दस दस में आगे हम और आगे इसको अब हमने इसमें यदि हमारा ये वला कम लग रहा है हमें तो हम और बढ़ा सकते हैं ये जो बढ़ाने वाली है इसकी हम अपनी मर्जी से कम या जादा कर सकते हैं इसको कम बढ़ाएं चोटे बच्चे की बना रहे हैं तो ये कम बढ़ाएं और बड़े की बना रहे हैं तो ज़्यादा बढ़ा लें वो आप पे अपनी बुनाई पे डिपेंड करता है जी अब देखिए हमने इसमें यहां से अब फिर से ये निच्चे वाला बनाना पोर्शन ये तो हमने बना लिया इतना यहां तक अब हमने ये वाला पोर्शन बनाना इसका इसमें हम ये जैसे हमने यहां पे चार सिलाइया डाली थी ऐसे हम इसमें यहां पे ये पांच सिलाइया दालेंगे देखिए ये पांच का मतलब हो गया दस सिलाइयां देखिए इसमें अब हमने ये ऐसे दागगा इदर करके और इसको पूरे को उल्टा बुन देने अब हमने कोई इसमें कुछ नहीं करना बस सिद्धी सिलाइयां बना देने इसमें इसमें सारा उल्टा-उल्टा बुनेगा सिद्धी सिलाई में और उल्टी सिलाई में भी जैसे हमने ये बार्डर बनाया था वैसा ही हमने ये इपर से मना देना है और ये दागगे जी निकाल देते हैं इस तरह से पूरा बना लेंगे हम ये जी हमारा बन गया देखिए पांच सिलाईया में ने बना ली इसकी ये ए एक सीधी साइड से और एक उल्टी साइड से गिनेंगे तो ये दस लाईया बनी है और वैसे इसको काउंट करेंगे जैसे मैंने आपको बताया कि हम एक सीधी साइड और एक उल्टी साइड को एक काउंट करते हैं तो उस हिसाब से ये पांच मनी है एक दो तीन चार पांच बस आप जैसे आपको कमफर्टेबल लगता है वैसे आप इसका हिसाब रखें और ये निच्छे से चार डले हुए ये वाली और उपर जाके ही हमने पांच डली है ये वाली से लाइए और यहां से देखिए जी इसक 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 और 11 में जाके ये मैंने सिंपल उल्टा-उल्टा बुन दिया इसको इधर से भी और अब हमने इसको खतम करना है ये जुराब बन गी है हमारी अब हमने इसको सिलाई करनी है और ये हम अब इसका क्या करेंगे हम इसको उल्टा बुनते हुए आद्दे में ल आद्दा होएगा इसका और यह यहां से इस तरह से यहां पहुंचेंगे हम इसको उल्टा-उल्टा बुनते हुए यह जी जुराबे हमने तेईस जोड के साथ शुरू की थी और इसमें हमने दस बढ़ाए ठीक है जी और अब यह हम अरपास 40 होगे 20 जोड इदर और 20 जोड इस साइट में अब हमने आप देखिए यह जुराब एकदम बनके त्यार है यहां से मैं इसको आद्दा उल्टा बुनते हुए लेके आई हूँ जैसे के आप देख रहे हो यह देखिए फरक पता लग जाएगा यहां से एक द इसको हमने यह डाला इधर से यह लिया एक ठीच इसको कस्दिया और यह दोन्नों को यह हमारा आगे में के यह हमने इस तरह से अब यह दो होगे हमरे पस्ट दो और इसको यह गदाने का तरीक है इसको यह दो बुने यह दोन्नों में से लिया देखिए यह और यह और इनको बुना हमने और यहां से यह इस तरह से ठीक है यह अपनी जुराब बनगी अब हमने यह सारा इसी तरह से घटा देना दो का दो में से एक किया और इसको पहले वाले फंदे के यह इस तरह से घटा देना है जैसा आपका हाथ है वैसा ही चलेगा इसमें डिल्ल है तो डिल्ला चलेगा टाइट है तो टाइट यदि बहुत ज्यादा डिल्ला है तो आप बारीक सिलाई लीजिए यह वाली यदि बहुत ज्यादा कसा हुआ है तो यह सिलाई जिससे हम कर रहे हैं यह आप 9 नंबर की लीजिए नहीं तो जैसे यह 10 नंबर की है तो यह मैंने 10 की ही लिए यह मैंने 10 की चला रहे हैं तो यह कोरे की दस की लिए, हैं अब ने हाथ और हम डिला बुनना चाहते हैं तो हम बड़े नंबर की से लाइ लेंगे, और यदि लिला जाए्वार चलता कि यह जी घटा दिये हमने इस तरह से और कि यह बन गी है हमारी जुरा और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था मैं फर्क बताऊंगे इसमें आपको और इसमें और इसमें दस फंदों का फरक है वही सोई देखे यह उपर से ऐसे दिखाई दे रहें इसमें 40 फंदों से बनाई थी और यह यह 40 फंदों से जोड बंडाइन हुए है फरक आपके सामने है कि इसमें यह यह उल्टी साइब से हम इसको इस तरह से इसकी सिलाई करतेंगे यह यहां से पकड़की और यह यह देखे फली से फली अपने आपी जुरती चली जाएगी इसकी से पकड़की जाएगी से इसकी साथ अपने आपी ग्सकत्त एंग किस्दमारी जा शवरी अे जा वसा लुए ब्रेटीजी जा शवरी जा ब्रेटी विव्ट घ्को ब्रेटी यह जुराप बनाने आसान लगेगी और पसंद आएगी यह दि आपको अच्छी लगे पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जी और इस वीडियो को लाइक करें और धन्यावाद जी मिलते आगले वीडियो में